जो सामने आपको चोटी दिख रहा है वहाँ पे ही वह मंदिर है छोटा सा तो चलिए मंदिर को देखते हैं वेल्कम गाइज ब्लोग श्रीपंडित और अभी हम सुभा फ्रेश हो चुगे हैं और यह देखिए पानी यहां पे गर्म कर रहे है थोड़ा पानी पिला गलाख खराब हो गया है मेरा और फिर ब्रेकफरस्ट करेंगे देखिए यहां पे एक्सराइज कर रहा है अभी इनका इनका कलास चलता है खेटर जाते हैं तो इनका देखिए एक्सराइज सुभा सुभा यहां पे हो रहा है और फैनली हमें अपना रूम नहीं दिखाया था यह हमारा रूम देख सकते हैं यह जो हॉल है फिर इधर साइड में एक छुटा सा रूम है जहां पी मेरा बेड लगा अब फैन चल रहा है तो यहां बिल्कुल ठंडा नहीं अभी सुबह सुबह मैंने अस्नान किया और गावं में तो बहुत ज्यादा ठंडी होगी फाइनली एरा ब्रेक फास्ट करते हैं उसके बात कहीं चलते हो ब्रेक फास्ट कर लिया और ब्लॉग में बने रही है इसके आ मेरे वीडियो में जाएकर देखें बहुत ही अच्छे ब्लोग बना के रखें तो सब को सिंड किजिए और बाहर निकलने से पहले मूँ मीठा कर लेते हैं जो मेरे दोस्त ने हलुआ बनाया है और यह सामने वह दिख रहा है जो माउंटिन के तरह वहीं पर छोटा समंदिर ह और यहां पर रही बाता भी देखिए बूट यहां पर सब बंद है बूट चली नहीं रही है कि उस पर कोई जाए देखिए पीछे भी बूट लगी है सब बंद है तो पता ना कुछ कोई कारण आज किसी कारण वस आज बूट नहीं चल रही है तो आज तो मैं मंदिर नहीं कम हो चुका है और देखिए यह इदर लोग आ रहा है जा रहा है मतलब अगले ब्लोग में मैं दिखाऊंगा उस मंदीर का भीव और तब तक के लिए इतना ही और नेक्स्ट ब्लोग के लिएट किजिए उससे पहले मैं बता देना चाहता हूं कि बहुत मैं मेहनत कर रहा हूं अभी तक मेरा एक भी वीडियो वायरल नहीं हुआ है तो प्लेज आप लोग अच्छा से सपोर्ट किजिए ताकि मेरा एक वीडियो जरूर वायरल हो ताकि और भी अच्छा चीज में आपको दिखाऊंगा और अभी मैं मुंबई में आया हूं तो हो सकता है कल या परसो कही जाने वाला हूं यहां से एक वीरार में टेमपल है जिवदानी मता टेमपल तो मैं वहाँ जाओंगा तो वहाँ देखाऊंगा वहाँ पे पंद्रह सो सीड़ियो का जो की मंदिर छोटी पे एक पहाड टाइप का उचाई पे बना है तो काफी वह बहतरीन मंदिर है वह हम आ को दिखाएंगे लाइब दर्शन कराएंगे तो अगले व्लोग के लिए वेट किजिए तब तक के लिए टाटा वाय वाय खुश रही है मस्त रही है जहन